हुआ है जल्दी उतरो तुम लोग गाड़ी बाहर मत खड़ी कर अंदा लेकर चाहिए अरे दक्का अधिक है उठाओ इसे पापा एए तु अंदा लेकर आया किने क्या हुआ तुझे भाई के साथ जगड़ा हो गया है क्या हुआ इसे तुम सब लोग क्यों रहे हो प्रभू क्या हुआ डरावा क्यों लग रही है अंकल पुलीस वाले इनका पीछा कर रहे थे हैं पुलीस पीछा कर रही है क्या किया है तुने बता चुप करो लड़का पहले से डरा है और डरा प्रभू के पापा को अटैक आया था ना हाँ तभी माने मुझे पैसे लाने के लिए बोला था तभी आते वक्त स्टार सिटी हॉस्पिडल वाला रोड है ना तुम लोगों को पहले ही बताना चाहिए था ना बेटा मैंने बोला अमा पर इसने मना कर दिया गाड़ी रोग जड़ा पीछे लेता हुआ है कि यही घर है क्या है मुझे यही घर लग रहा है या के पूछ आज कर नहीं ममी पापा आप पहले ही प्रभू के पापा के अटैक के बारे में सोच का टेंशन में थे इसलिए मैंने आपको नहीं बताय है सनिया आप कुछ कीजिए ना जी प्रभू क्या हुआ सर टीन 45 75 27 हीरो हंड़ पैशन आपकी गाड़ी है क्या हां सर मेरी गाड़ी है कोल तो जा रही है लेकिन फोन नहीं उठा रहे हैं पता नहीं अंकल क्या हुआ तिरुपती देखो भाई आ भी आ गए मैं आपसे करते हैं तुम लोगा चाओ सर यह वही घर है यह रुको सर आरे आप तो सिर्फ बाई की इंक्वाईरी करने आए तो तुम लोग जूट बोलोगे लड़के लोगों को छुपा लिया है ना यह भी इंक्वाईरी है उन लोगों को भेजो अरे बच्चों को पुलीस के साथ के अगर खुद भेज दोगे तु बिना मारे हुए लेकर जाओंगा नहीं तो हम लोग क्या है तुम अपने बच्चों को कही नहीं बेजेंगे सुनो अभी हम बच्चों को इनके साथ नहीं बेजेंगे सुबह होते ही हम खुद बच्चों को लेकर चले जाएंगे तुम लोग सुबह वकील के पास जाओ या जैज के पास जाओ बलकि तु कमिशनर के पास चला जा इन दो लड़कों के बिना मैं इस जगर से नहीं हिलने वाला समझ गया सर क्या गुंडों जैसे बात कर रहे है परिवार वाला महला है ये शांती से बात करके उन्हें ले जा जाओ देखता हूँ जाओ जाओ जो जाओ बाता हूँ तुझे ठाने में आठ बापा जाओ जोड़ो मेरे बाबार तु कुछ की जे रहा आणी बठाल कुछ कुछ की जाओ बबबब बबब सुनिए टिफिन रेड़ी हो गया आप डैनिंग टेबल पर बैठिए ना मैं लेकर आती हुआ है इधरी खालेता हूं शमर ए शमर जल्दी आ शमर जल्दी आ तुझे हाथों से खिलाना पड़ेगा क्या क्यों उसके नाम की निलामी कर रही हो अरे आप भी ना कॉलेज का टाइम हो गया है आप भी ऐसी बाते करते हैं ठीक रुको मैं बुलाता हूं हाँ आवाज देने पर तो आता नहीं है और नह देखा आपने कब से बुला रही हूं पर आया नी और मुबाइल पर मैसेज आया तो फटाक से आ गया ए आज कल के लड़कों को माबाप से ज़्यादा मुबाइल की चिंता रहती है मम्मी क्यों बुलाया मम्मी हाँ मुबाइल पर मैसेज भेशती हूं पढ़कर समझ जाना ए बेटा तेरा भाई का है वो चतपर है पापा उसे बलाओ उसे खाने की दावत दूख्या ठीक है पापा क्यों जी चोटे और बड़े बेटे में इतना भेदभाव क्यों यह चोटा घर में क्रिमिनल का काम करता है समझ गई ना यहां क्या कर रहे हो नीचे पापा तुम्हें धून रहे है बैट ना साथ में इक असिस्टेंट भी है तुम यहां बैटकर क्या कर रहे हो अच्छा हमारी जो लाडली है उसका नाम क्या रखा है कनल में सरोजा देवी रखना है तो कोई अच्छा नाम रखिए ना ये पुराने नाम क्यों रखते रहते हैं जैसे की विजय, अजय, नैंतारा ये सारे नाम रख सकते हैं ना अच्छा बड़ा बेटा बिल्कुल विजय जैसा दिखता है कुछ लोगों को बच्पन में ये सम्मन में कह दो जाता है उसी की आदों में रखे हैं आच्छा पुरी बात जवान तक आ गई है तो उसे दबा क्यों रही हो बोलो ना नहीं घर पर सब लोगों के निकनेम रखे हैं तो मेरे लिए भी रख दीजिया ना उसी नाम से बुलाएंगे तो अच्छा लगेगा तुमारा क्या पारा मुनी अम्मा क्या पारा मुनी अम्मा क्यों टैनी कुछ आरम रखना चाहिए था ना हां वो नाम तेरी बहन ने रखा है। मेरी बहन कर दो round कि नअग्य करते ह데 बात मजद मजद में में शुरूरियू है और सीरियस हो गई मैं मजद में बूलता हूँ और तुम सीरियस हो जाती हो तो प्रभू बेटा प्रभू अरे जाके सब्जी ले थोड़ा यह कर लो पाने चला गया यह कैसे सब्जी वाली पालक है क्या हर सब्जी है मेरे पास में टोकरी नीचे रखती हूं खूदी देख लो डैड़ी पालक साफ है ना जैसे मैं साफ सुत्री हूँ ना वैसी मेरी सब्जी भी साफ सुत्री है एक का कितना हुआ दस रुपए ओके नॉट बैड यह लो थैंक यू अरे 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 सुनो तुम तो ऐसे चले जा रहे हो टोकरी सर से नीचे उतार तुदी लेकिन वापस रखेगा कौन मुझे लेका ट्यूब नीचे रखेगा इस तेन तो पैरों के बीच में रख दिया ए चालू कर चालू कर यह तुमने क्या कर दिया हां मैं यहां पूरी तरह से भीग कर खड़ी हूं और तुम ऐसे चले जा रहे हो बताओ अचानक पानी कैसे आगे पता ही नहीं चला सौरी बोलने से सब कुछ ठीक हो जाएगा क्या देखो दूसरी मेरी सबजियों का क्या हाल कर दिया है तुमने तो फिर अब तुम्हें एक काम करना होगा या तो मेरी पूरी सबजी तुम बेचोगे या फिर इसके पूरे पैसे तुम दोगे तब तक मैं आसे हेलोंगी रही समझ गया ना बेवकूप अच्छा होगा पापा ने ने देखा मुझे जगा मम्मी मैं पहली लेट हो चुका हूं और कितने टाइम लगेगा हो गया बेटा एक ही चोटी बान नहीं है बस बान देती हूं सीथी नहीं बैठ सकती ता भी समझ में आएगा सुबा सुबा दरवाजे पर बैठ कर बक्ती रहती हो ठीक है जाकर आए लेस खुला हुआ है बान ना कॉलेज जाने के लिए तेरा भाई के से तड़ा प्राय ज़रा देख तो इसे आंटी आपको पालक चाहिए क्या ये पालक क्यों बीच रहा है अ अटी थक चाहती है अनडिया देदी आपको पालक चाहिए क्या ले तो लूगी लेकिन 2000 के चुट्टे हैं डिच्ञाने तो आईटी पालक है एकदम फ्रेश है नाई चे ये जा इस वकी ए सबस्दी केने वाला सबस्दार अब को शको तुब झाला! अरे अरे था अरे था पूर्ने मेचा क्या है तक करने हैं चलो शुरू करो पूस्त देखो अरी क्या कर रहे हो यह शुरू करो कि यहीं का आद्म है छोड़ दीजे उसे पूस्त देखो लाएं अरे बहुत दर दर रहा है चल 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 जब गया हो रहा है तुम्हें अरे यार हमसे फसा सकते हैं बल्कि हम तो इसे मार भी सकते हैं लेकिन दूस्रे एरिया के लड़के से मारे यह ठीक नहीं है आर यार मझा मारे अरे यार आर घड़ करीं आर यार यहार हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 हु है हग है है कैस God 행र ने को निखित रहे है है रिप्तित हुए है फजण अर्वर्ट चोड़ नाजिए अनुक चोड़ लाइं कोट उद्रे बिधा का थेम कर दो तो अन्हें कर दो ने कर दो निखWith के तो ट जनbn को आपने पर इसकी को काते रुक्चा है चल रुक्चा हाथ छोड़ मेरा पापा के दोस्त का लड़का है इसलिए तुम्हारी हेल्प किये मैंने तुम्हारे साथ जो हट्टे-कटे दोस्त रहते थे वह कहां गए ओ लोग मुझे मार खाते हुए देखकर भाग गए ऐसा ही होता है मुसीबत में किवल सच्चे दोस्त ही काम आते हैं ना कि ऐसे लोग वह ऐसे नहीं है पर पता नहीं क्यों मुझे मार खाते हुए देखकर वह भाग गए तुनने देखा यह हमारे सामने अभी भी स्मार्ट बन रहा है इसलिए हम तुझे पसंद नहीं करते पिचट है उन लोग को शर्मा मत बोला उसका नाम शिल्पी है दो मार्किट में सेलफोन की दुकान है क्ली हो स्लफोन दुकान टर लग रहा है ए क्ली हिम्मत रखना हम लोग सात है न तुम तो लेकिन मैं वैसे और तुने जिसकी मार्ख ही वह दिखने में अच्छी नहीं अगि क्ली है वह эта सस्ट पहले बताएंगी तुम्हारी मैडम ने लड़के भेज़कर हमारे फ्रेंड को मरवाया है उसके बार में बात करनी है आप लोग उनसे नहीं मिल सकते उनकी मर्जी है उनका कुछ पतानिये कब आती है कब जाती है मैं नहीं बता सकती वह कभी भी आये कहीं भी जाये लेकिन उन वो देखो ओनर आ गई जाके उनसे बात कर लो जड़ा देखू तो सुन्दर है ना तेरी केमिस्ट्री तो बहुत अच्छी है या थैंक्स यार हाई शाम को घर जाते वक्त याद दिलाना पौधा लेकर जाना है ठीक है सेल्वी तीनों बहुत उची आवाज में बात कर रहे थे बात करो इनसे क्या चाहिए कह रहे थे तुमने इनके फ्रेंड को पिटवाया है कौन चिल ला रहा था याँ पर जिसका बाल जहाड की तरह है हेलो ये स्टाइल है एए पहले चश्मा उतार क्यों? पहले चश्मा उतार मुझे देखना है कि तू कहां देख रहा उतार? बड़ी ये चश्मा उतारो तुझे क्या चाहिए? मेरे फ्रेंड को तुमने आदमी भीजवा कर पिटवाया है ना क्यों पिटवाया है ये जानना है कौन है फ्रेंड ये है क्या ये इसका तो यही काम है एक साल से डेली दुकान पर आता है लेकिन सिर्फ 10 रुपे का रिचार्ज करवाता है आज तक एक हेलो भी नहीं बोला ले जुकर इस पर तो मुझे विश्वास ही हो रहा है विश्वास नहीं करोगे अभी मैं अपने ग्रूप को बिलाती हूं मुन्ना भईया क्या बात है बेटी शेकर भईया क्या हुआ पर एहां हम लोग आराम से बात कर लेते हैं लोगों को डिस्टप क्यों कर रही हो रुकिय यही डर चाहिए, हाँ, तो अब बताओ, सुनिये, मेरा दोस्त आपसे एक साल से प्यार करता है, थोड़ा तो रहम कीजिए, प्लीज, यह प्यार के लायक ही नहीं है, चलो तुम लोग यहां से निकलो अब, जाओ, सुनिये न, यह कोई कॉमेडी नहीं कर रहा, बलकि यह रिय करेगा, चुप चाप इसकी शादी, गाओं की किसी सीधी साधी लड़की से करवा दो, यह खुश रहेगा, पहले तुम लोग इस जगह को खाली करो, चलो जाओ, जाओ, सुनिये, यह कह रहा है कि सिर्फ यह आपसे ही प्यार करता है, और आप है कि, एई, लगता है मेरी बा कि रचार कर दिया तुनी, क्या हो गया, एसी तुम रही है, यह उटकार भाट करो ना, यह जा अशार और हेसके बात करो, जाकर के विमतहीं से करो, झाली है, उसे देख दे दिडर लगता है मुझे अकेले जाके जैसे कई कृत बात करूंगा स४िलिस चलो जी है गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है चलो ठीक है मैं आपको ड्रॉब कर देता है नहीं मैं चली जाओंगी ठीक है तुम जाओ मैं गाड़ी लेकर आता हूं हम हम क्या यार यह कैसे हो गया क्या यह क्या यह सब्सक्राइब अब यह तुम्हें पसंद आए कि नहीं है यह तो पड़ गई यार अब मुझे पार्टी चाहिए अब मुझे भी उन्हें पड़ा लिया है पापा आज के बाद हमारो हुमवक मत कीजेगा तीचर ने पैचान लिया ता नहीं पापा लेकिन आपने सब गलत लिखा ता इसलिए डांट पड़ी ठीक है ठीक है ठीक है ठीक क्या करें इसमी हो गया सा धृत्टे सब्सक्राइब मुझे ग्रत्षं कर सतव फेल लोग guard Barb i Like यह के घुनारी अच चिल तो खासी मिंफी को खराब करने बैठा अबस मैरी मंची ने शादी हां मेरी मिक्सी नहीं चल रही हम्मी हाथ अटाओ हां यह क्या सुच तो भाई बिना ही चल रही है मम्मी आज कल सब कुछ रिमोट पे चलता है इसलिए टीवी रिमोट से मिक्सी को कनेक कर दिया देखा मेरा जा दू हाज के बाद टीवी डेख कर ही मसाला पीष लेना आटा पी पापा तेनी कुंजला पापाजी तेनी कुंजला पीजी मेरी बात की बात कर रहे थे बाहए बात में देखती दुझे लुझे पीजी करें यह लुळी क säger्यों तुम म dau्लना क्या है कैसी हो यह रें अश्वर्या कैसी हो कि company के एट च्भी बेठो लुट बेठों अरे रुकिये हम अभी होटल में खाना खाकर रहे हैं अरे तुम लोग घर पर ही आ रहे थे ना तो बाहर खाने की क्या जरुआ भावी जी मैंने पहले ही कहा था कि भाईया के घर पर खाना खाएंगा पर ये वो छोड़िये जी ग्यारत आरीको विखनेश की शादी है आना क्या है ये सब लड़की दिखने गए थे तब नहीं बुलाया अब सगाई में भी नहीं बुलाया और किसी अंचाना आत्मी की तरह पत्री का लेकर आ गए तुम दोनों यहाँ पर ये लिजे जी इससे पकड़ी है मैं ले लड़की इसलिए जल्दी से बात कर ली आप लोग शादी में जरूर आईएगा बस शादी अच्छे से हो जाना चाहिए और क्या कोई भी बात दिल में रखे बिना बच्चों के साथ दो दिन पहले ही आजाना मैं लेमन जूस नहीं पीती हूं दिदी ऐसे बिना खाय पीए कैसे चो ज़्यादा नाटक मत कर बहुँ ज़्यादा नाटक मत कर क्या सरवन कैसे हो मैं अच्छा हूं मौसा जी कार्तेक सरवन के कॉलेज में पढ़ता है ना तुम जोनों साथ में होना आरे मौसा जी मैं प्लस वन में हूं मुझे पीलो तुम्हारी एक्टिंग की कोई लिमिट नहीं है नखरे तो देखो इनके सही तो बूल नहीं है सुनिए पत्रिका निकालिए अगला ठीके दीदी आप जीजा जी के साथ खड़े हो जाए पकड़ पकड़ ना दीदी जीजा जी आप लोग दोनों शादी में मैंने तो कभी नहीं सुचा था कि मेरी मौसी की बेटी ऐसा करेगी पेरे घर में आकर इतना खमन दिखा रही है ए आज कर यूटूब बहुत देख रही हो चोड़ो मैं उनकी शादी में नहीं जाने वाली हो क्या बोल रही हो उनके लिए नहीं तो साडू के लिए जाना चलेगा जाए यह सब ना टीवी के सीरियल देखे डियालोग मा रही है अब देखे शादी के दिन मुझे यह काम है वो काम है करकर मुझे बस में भीज़ने का काम मत करना आपको क्या होगा तब देखेंगे हम लोग कार में ही जाएंगे और मंडप के दर्वासे पर ही उत्र पर दोब्र में बस पकड़के शाम तक पहुंच जाओंगा कोई जल्दी नहीं बेटा कुछ अरजण नहीं है संबल कराना बस में बैट कराना ठीक है तीक है बेटा कॉन है फोन पर प्रभू है क्या बहन जी बहुत दर्द हो रहा है तुम गाड़ी के चाबी लेकर क्या हो मैंने अस्पिटर लेकर जाता हूँ जाओ जाओ दिल्दी करो सुनिये सीने में दर्द हो रहा हूं को चली चली देखो तो अधार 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 पेशन के रिष्टेदार कौन है क्याश काउंटर पे 15,000 जमा की चली है 15,000 ठीक अभर देता हूं राजी मैंने दोपर में पैसे दिये था ना वो तु कार के भाड़े के पैसे है ना जी भाड़े के पैसे है ना कहां रखें बताओ मैं लेकर आता हूं सुनिये तो आप चले जाएंगे और डॉक्टर आकर कुछ पूछेंगे तो मैं क्या जवाब दूँगी आप मुझे पना फोन दे कर जाएए यह पास कर पास कर यहांपर यहांपर यह पास कर जाए ममी क्या हुँआ ममी कहां है बेटा तू अज मैज के लगा हुआ है प्रभू के पापा को आटाक आया हुआ है यह क्या बूल रहे हैं ममी उन्हें स्टार हॉस्पिटल में अड़िट किया है तू जली से घर जा हां चोटे के बैडरूम में जहां साड़ी रखी हुई है ना ह ड्रेस खड़िदे के लिए रखें सर चोटे के लिए छादी में जो पैसे मिलेंगे समझ लेना कम मिले इसका क्या हुआ है यह तो वही है इंसुलेंस के कागत कहा है चल निकल यहां से चल्दी कर चल्दी कर निकल अरे तेज भगा तेरी तोप इस नियुक पर अरे जो में तोपार क्यायक rocket लेकिताएं सुल्दी थाराइट को सūल तो आपत कि अरह ड्यायार तो आण सबाहक लोकिका गल्या है जया एसे फैसा क Kelsey से सुल्दी के थाओरा बास्त के दा तुल्दी का जिस अरे टिर्ख सुल्दी। किस ने मारा है जुँँ उड़े के चुझे चलो ускने अनकता है नहीं तो अ कि अनुज जोड़े करें मैं पुलिस हो रहा हूँ तुम्हें पर हाथ उठा रहा हूँ तुम्हें बारा चोड़ दो मुझे हलो सर सर मैं हॉस्पिटल में हूँ मैं आपको एक नंबर देता हूँ आप ट्रेवल कंपनी को फून कीजे वह आपको एक गाड़ी भेज देंगे ए इतनी देर क्यों लगा दी क्या हुआ शॉट पूरी गीली है और गंदी भी हो यह क्या हुआ कुछ नहीं ममी गाउं में खेल रहा था न और मैं नीचे गिर गया था इसलिए शॉट गंदी हो गए भाकी कुछ नहीं क्या वेटा तो爸 ऑप अभी प्रभू के पापा गक्या से है डौक्टर ने काया कि अछोड़ा सा माईयर अटाइक था ठीक है पैसे कर ने लीजी पहले पैसे जमा करते हैं क्या बेटा वह आते समय नहीं मम्य कुछ नहीं सुबा जब खेल रहा था ना तो कहा रहा था कि भूग लगिए तो मैं इसे खानी के लिए ले जाता हूँ ठीक है, उसे भूख सेन नहीं होती है, उसे कुछ खिला दे, जा, ठीक है, क्या कर रहा है, दर्द हो रहा है, मा को सच क्यों ने बताया है, पहले सही प्रभू की पापा के साथ ऐसा हो गया, और ममी टेंशन में है, और उपर से तु एक और प्रॉब्लम बताने जा रहा है, यसा कुछ नहीं है, पहले प्रभू की पापा ठीक होकर के घर आ जाए, उसके बाद हम शांती से बता देंगे, पर मुझी ये ठीक नहीं लग रहा, प्रभू, इस तरह रोगे तो पापा को कौन समबलेगा, कुछ नहीं हुआ है, माइडन एट्रैक था, ट्रीट्मेंट कर इयाँ, शाम को खर ले जा सकते हैं, हांटी, थेंक्स हांथी, क्या आप रभू बेटा, थेंक्स बूलकर हमें शरमेंदा क्यों कर रहे हो, हांटी, आप लोग नहीं होते तो मेरे पापा नहीं होते, आज, कुछ ने सर कुछ नियुक जहें पर नोच नहीं है कुछ नहीं है जए जए यहाँ अ इससार सर पता नहीं वही तो इस पुलिस वाले को सब लोग इतना मार क्यों रहे हैं? ममी, नीचे जो लिखा है उसे पढ़कर देखो ना पता चलेगा किसी को मार दिया है इसने? तब तो इसे पीटना ही चाहिए साहब, डॉक्टर ने फोन किया था, डिस्चार्ज करने से पहले आप कुछ बताय भी ना यहां चले आए कितने लोगों को मैंने मार के हॉस्पिटल में सुलाया है, उसी हॉस्पिटल में मुझे रहने के लिए कर रहे हो साहब, साहब अगर दो दिन आप अराम कर लेते हैं, तो चोट बहुत जल्दी ही ठीक हो जाती साहब साहब, मैं नहीं ये डॉक्टर बोल रहे थे चोट यहां नहीं लगी है, यहां लगी है, दर्द यहां हो रहा है सारे टीवी चैनल पर मैं ही मार खाता हुआ, नजर आ रहा हूँ, कोई भी मुझे देखता है न, मुझे लगता है मेरी कोई इज़त नहीं रही घर पर भी बीवी बच्चे इज़त नहीं दे रहे, शे, एक की भी शकल याद नहीं आ रही, तुझे किसी की याद है क्या सर, वो लोग जब आपको मार रहे थे, तो पबलिक ने आपके पास हमें आने नहीं दिया, पूरा घेर लिया था सर, टीवी चैनल वाला भी आप ही का चेहरा देखा रहा था, लेकिन जिसने मारा उसका चेहरा बलर कर दिया था सर एई, गाड़ी निकाल यस सर देख होनो पूरा偉 भाषा PK ऴुकिन जिस चलाया पूरा उसका चैहर एई, भाष्णे उसका आ, गाड़ी आख बढ़ी आन्य ही संका चैहरा जिसने ही शुकिन चङ़न के ऐद Все On mum's जाuntनी है, जारनी है, वाड़ी आँो चैहर। आ रै। इन है सैं इसी की भी शकल याद नहीं आ रही आसपास देखो कोई चहरा तुम्हे याद आ रहा है क्या ओके सर्फ फीसी टीवी कहा है? उदर देखो चलो सब लोग है एए जब यहां लडाई हुई थी तु इधर नहीं था अह harvest वो लडाई सीची टीवी कैमरे भी अधिया सीची टीवी चल तो रह था लेकिन रिकॉर्डिन्हूएवा को सर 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 इए फोटेज सर को दिएए ठीक है सर सर आप निकाल लो वो फोटेज निकाल ले लिया, सर ले लिया? या, सर अरे, वो लेप्टाप लेकर आओ लाता हूँ, सर गाड़ी साइड में लगा लेप्टाप देना इधर सर, ये लीजे ये लीजे सर, इस एरिया में एक फूल की दुकान है, सर सर, सर, इस प्लैटफॉर्म में कपड़े की दुकान है मेरे उपर जिसने हाथ उठाया, छोड़ूगा नहीं उसको सब को उठा का स्टेशन लेकर आओ ठीक है, सर मैं कौन हूँ, दिखाता हूँ उनको एक छोटी सी इंक्वाइरी है इंस्पेक्टर बुलाया रहे, छोटी सी इंक्वाइरी है अरे मैंने कुछ नहीं क्या सर अरे चलना कुछ नहीं क्या सर तेरी तो, मेरे उपर हाथ उठाऊगे मुझे मारोगे आज के बाद चलने के लिए तरस जाओगे सर, जाने दीचे न एक दो उठाकर इसके होश में आते ही मुझे पताना जी सर इस फुटेज में उन लड़कों का चेहरा ही नहीं दिख रहा मुझे लगता है कि वो कैमरा के उस साइड में रहे होंगे वो कैमरा फुटेज से बच जाएं लेकिन मेरी आखों से दोनों कभी नहीं बचेंगे पापा, ये नहीं चाहिए, ये माने टीवी पर देखकर बनाया है चुप-चप खाना खा, पकवास करती रहती है एई, अंडे ले लिए भूल गया यार, छे अंडे दीजे और साथ में उसके भी पैसे ले लिजे तुमारे भाई को याद है, उसने अंडे की याद दिला दी ये तो हमेशा स्कूल में लेता ही रहता है न, वो कैसे बूल सकता है वो पहले लेता था, अब कहाँ लेता ओ हूँ हाँ जब भी लिया हो, अंड़ा-अंडा ही होता है ठीक है ठीक है, तुम लोग अंडे के ले जगडा मद करो चलो, चलो लो समहल कर ले जाना है ओकै भाईया दीजिए भीया जहां जाता है बस मुझे बदनाम करता रहता है यह यह वही लड़के हैं यह वही लड़के हैं जाकर पकूँ से जो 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 चल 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 गाड़ी ज़रा तेज चल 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 निकल Lord अदेश चल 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 कृऑँ जल्डीकर हर जल्डी उत्रो पगड़ो कृटहाो हर फिर्लोग्स यह बागड़ो में serious अरे श्रमा अब हम क्या करेंगे जल्दी उतरो तुम लोग गाड़ी बाहर मत खड़ीकर अंदर लेकर अच्छा अने दक्का मारो तु धान्दी गया है उठाओ इसे पापा क्या हुआ तु अंदर लेकर आया किने क्या हुआ तुछे भाई के साथ जगड़ा हो गया क्या हुआ इसे तुम सब लोग क्यों रहे हो प्रभू क्या हुआ डरावा क्यों लग रही है अंकल पुलीस वाले इनका पीछा कर रहे थे हैं पुलीस पीचा कर रही है आटक आया था ना हां बेटा तभी माने मुझे पैसे लाने के लिए बोला था तभी आते वक्त स्टार सिटी होस्पिडल वाला रोड है ना हां तुम लोगों को पहले ही बताना चाहिए था ना बेटा मैंने बोला ता मापर इसने मना कर दिया गाड़ी रोग जड़ा पीछे ले तो सर यही घर है क्या मुझे यही घर लग रहा है या के पूछ आज कर नहीं ममी पापा आप पहले ही प्रभू के पापा के अटेक के बारे में सोच का टेंशन में इसलिए मैंने आपको नहीं बताया सनिया आप कुछ कीजिए ना जी प्रभू क्या हुआ सार टी एन फॉर्टी फ फोन नहीं उठा रहे हैं पता नहीं अंकल क्या हुआ तिरुपती देखो भाई या भी आ गए मैं आपसे खुद मिलने की सोच रहा था सरोन और करते को पोलिस जूड़ रही है उसके बारे में आपसे बात करने थी अंदार आयो डेटेल में बताता हूं पोलिस तो यहीं आ किया चल रहा है सब घबराने के जरूरत नहीं आए बात करते हैं तुम लोगा चाओ सर यह वही घर है यह रुको सर आरे हैं आप तो सिर्फ बाई की इंक्वाईरी करने आए तो अगर मैं सच बोलूंगा तो तुम लोग जूट बोलोगे लड़के लोगों को छुपा लिया करनी है तो मैंने सुबा लेका राजोंगा सर प्लीज सर अगर खुद भेज दोगे तुब बिना मारे हुए लेकर जाओंगा नहीं तो हम लोग क्या है तुम्हें पता चलिया है हम अपने बच्चों को कही नहीं बेजेंगे सर यह तो अन्याय है केस क्या है उन पर कुछ बताईए ना लड़कों सो कैसे इंक्वारी करनी है पताईए सुनो अभी हम बच्चों को इनके साथ नहीं बेजेंगे सुबह होते ही हम खुद बच्चों को लेकर चले जाएंगे तुम लोग सुबह वकील के पास जाओ या जै यह तो बच्चों को सुन्ट रहाता है चाओ तुझे थाने में था व Ini थाने में पापई था तुझे थाने में वह माँ कि वह उड़कों पक्रमा कि की जाओ थाने बठाव कर दो लिए जलो एक पापाव कुछ पिजिंगे जाओ मैं आपके जाओ पापा पाई अब यहाओ Baba, Baba! बढ़ियाए हम अज बबचाशिक दिया! Baba! Baba... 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 किसी देना बच्चे को लेखर चलेगा एए फोन आये तो कहना इंस्पेक्टर नहीं है ठीक है सर साहब इसमें रेद भर के बांद ठीक है साहब हेई तुम लोग मेरी भाग दोल का खेल देख रहे थे गाड़ी के नंबर से कैसे घर का पता लगा लिया पुलिस को बेवकूप समझा है हेई अभी बताता हूं तुम सब को तेजी से काम कर हेई इस एरिया के सारे गुंडे मुझे देखकर हंसते हैं जानते हो तुम लोग मेरी हालत क्या हो गई है हेई क्या नाम रखा है रे मेरा इलाके में जौन सर सुनाई नहीं दे रहा जोर से बोल जौन सर जौन बोले तो सर जब हम आते हैं न तो जान जाने जितना दर्द होता है इसलिए जौन पुलिस सर गुंडे लोगों की मेरी मार से आलत खराब हो जाती है तो सोचो तुम लोगों का क्या होगा है तैयार हो गया क्या हाँ साब हो गया उन्हें देदो चलो डंडे को अच्छी तरह तेल पिलाया है मज़ा आएगा वाह इस डंडे को इसलिए तेल में डुबा कर रखा जाता है ताकि मारते वक्त खून इसके अंदर ही रहे सुनो बेटा बी वज़े तुम लोग इसके आद में पस गया हो मैं एक काम करता हूँ जिससे तुम इसकी पिटाए कर पाओगे हाँ लेकिन बहुत डर लग रहा है सर हमें बचा लीजिए वो पागल है किसी की नहीं सुनता है मैं एक काम करता हूँ लाइट की में लाइन आफ कर देता हूँ रूम में अंधेरा हो जाएगा तरवाज़क खुला है वहां से भाग जाना कल पापा के साथ वकील को लेकर आन तो कोई निशान बाहर नहीं दिखेगा लेकिन अंदर वाली नस सुन हो जाएगी देखना चाहोगे भी तुम लोग अभी दिखाता हूँ क्या हो रहा है किसने मारा है किसने मारा मुझे है किसने मारा है अमें नहीं पता है ना किसी को जिन्ना नहीं छोड़ूंगा श्रवण तेरे हां से खू निकल रहे मारते वक्त उसका दाथ लग गया बच्चों को कुछ हुआ तो नहीं होगा अपने साथ एसीपी है न डरो मत मेरे गुस्से को डवल कर दिया तुम लोगों नहीं अब देखो मैं च्या करता हूँ इंस्पेक्टर कहा है अंदर है सर बुला जी सर इंस्पेक्टर ने बच्चों को मारा तो नहीं होगा मैंने बच्चों पर कभी हाथ नहीं उठाया ऐसा कुछ नहीं होगा मैं देखता है ए बोल रहे सर क्या है एसी पर बुला रहा है फोन काट दे और कैदे मैं नहीं हूँ वो तो खुद आए सर सर हैं ये तुम्हारी शकल को क्या हुआ है सर बाथरूम में फिसर द्यूटी के टाइम में अगर होश में नहीं रहोगे तो ऐसा ही होता है जिस लड़की की हेलमेट की वज़े से चोट लगी थी वो अब जिन्दा है इसलिए डिपार्टमेंट ने तुम्हें सस्पेंड नहीं किया वहाँ सारी की सारी पबलिक इन्हें ढून रही है और तुम इन्हें मार रहे हो देखते हैं जरा हुना यहां तक तो आने दो सरोन मारा तो नहीं न बेटा इसने तुम पर हाथ उठाया डरो मत बोलो नहीं सर हमें नहीं मार रहे है इन्होंने तुम इन लड़कों को यहां क्यों लेकर आए सर एक छोटे से केस में इंक्वारी करें मत बोलो यह सब तुम हेल्मेट केस की वज़े से कह रहे हो ना मेरी बात सुनो मुझे सब पता है बेवज़ा मामला बढ़ाओ मत हाँ आप लोग अपने बच्चों को लेकर जाए ठीक है सर जालो अगर दुबारा ऐसा किया नो तो मुझे अगला कदम उठाना पड़ेगा इतनी बार ट्रांसफर हुआ है फिर भी तुम सुधरते नहीं अच्छा तुम लोग भी इसी स्टेशन में हो ना इस आदमी को समझा नहीं सकते थे यह आदमी इतना अन्याई कर रहा था सुनिये गाड़ी यहां क्यों रोक दिया अपने अरे आगे जगे नहीं है सही जगे रोकी है मैंने सुनिये मुझे मंडप की पास उतार कर फिर कहीं भी खड़ी कर दीजेगा क्या किया है यह न मैं तुम्हाई ड्राइवर हो क्या जो तुम्हारे मज़िह से गाड़ी रोकूं एइसी बात नहीं है जी इतने दूर गाड़ी में क्यों आए है मंडप की दर्वाजे पर उत्रेंगे तो सब के सामने हमारी इज़त बढ़ जाएगी ना हमारे घर में कितने नक्रे किये थी याद नहीं आपको चलिए ना मैं मना भी करूँगा तो यह मानेगी नहीं हाँ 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 चलो पदा चलेगा ए रुक ना अरे रुकिये ना वेजी नमस्ते आईए आईए वेजी रुकिये ना आप लोग तुभी रुक चीक है ना वेजी यही मंडप है ना मैं पत्री का लाना भूल गई तो पता नहीं चल रहा था कार्ड में मम्मी पापा का चेरा भी छपा हुआ ना यह सरुना इंडर जाए है मैं आती हुआ हाँ आज़े उतर चेरा ना शादी का काम चीक से चल रहा है न एक दम ठीक से तुम बहन के साथ नंजर जाओ मैं गाड़ी लगा कर आ तो गाड़ी चल्दी पाक करके आजाए गाड़ी निकल बेली चलिए जलिए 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 आईए सर क्या थी रुपती तो घर तक जाने की सोच रहा था तुरुपती तुमारे पास एक लाग भाड़े का पैसा बाकी है ना उसे दे दोगे तो मेरा काम चल जाएगा अभी पैसे नहीं है सर क्या बोला पैसे नहीं है पास दिन के भाड़े का पैसा नहीं है क्या किया सर इसने अभी तक गाड़ी के पैसे नहीं भरे ना आँ गया था ना भाग तो नहीं गया था ना सीधा ओफिस में आकर पैसे भरने चाहिए थे ना सर जरा धीरे बात करिये सर रिष्टदार सब देख रहे हैं मैं किस तरह से बात करूँ तुम मुझे मत सिखा लेकिन तुझे मैंने छोड़ कर रखा है मुझे मेरे पैसे चाहिए देदूगा सर आज नहीं तो शाम को आकर देदूगा तू शाम को दे सुभा को दे कभी दे ले इससे चावी ले सर पैसे दे दूगा सस्धार तूत अब इसको शूरु से बताना पड़ेगा सर पहले तमीश से बात कीजे क्या तमीश से बात करूँ कि तो अपना काम कर एह चाबी दे पैसे डेकर का्भी लüğा द 9 अरे पिज़ को थां acuerdo अरे, येलाओ अरे? चिंता मत किजिए, चलिए, अंदर आईए बन गए, आखिर ये कैसे हो गया क्या है ये सब, सारे गहने को उतार कर रख दिये? इसमें बीस बाइस तोला सोना होगा, मैंने सारा सोना निकाल कर उसमें रख दिया है ये क्यों कर रहे हो? ये सब बेश दोगे, तो कम से कम तीन लाग में ले जाएंगे और अगर कम पढ़ेंगे, तो बच्चों की पढ़ाए के लिए जो ऐसा बैंक मेहना अगभग एक लाग होंगे वो सब मिलाकर एक नई गाड़ी ले ले लेते हैं, आज के बाद किसी के सामने हाथ पहलाने की ज़रत ने तो तुम इसमें अपना मंगल सुतर बेश दोगी? सोने काहो ये ज़रूरी नहीं है, एक पवित्र धागे को भी मंगल सुतर कह सकते हैं वहां पर सब लोगों के सामने मेरे पती की इतनी बेशती हुई है, इतनी बद्दामी सैने की बाद यहां पर बैठी हुई हुई हूँ, छोड़ो अब उस आदमी के बारे में तुमको पता है ना, मुझे थोड़ा होश्या रहना चाहिए था, बेरी भी गलती है ना, गलती तो रहने दीजिए, लेकिन वो बोलने का एक तरीका होता है ना, उस आदमी को आपने इतना समझाया, कि अज़ा मत कीजिए हम अपने रिष्टिदार के यहां आए हैं, शादी में आये हुए इतने भी मेहमान वहां खड़े थे, हम सब भी वहां खड़े-कड़े सब देख इन सब बातों का भी उसने बिल्कुल खयाल नहीं किया, और कैसे बात कर रहा था अपसे, अपने परीवार का खयाल किये बिना रात दिन उनके लिए काम करते, मैंने तो पहले ही का था कि यह चोड़ दीजिए, अब मुझे कुछ नहीं सुनना है, महरबानी करके यह सोना बे इनोवा बड़ी बड़ी गाड़ियों की डिमांड करते हैं, कश्टमर की यह चाहत है, साथ लाग की जरूरत पड़ेगी, चार लाग से कुछ नहीं होगा, कुछ भी हो जाए, आप बस किसी भी तेरे गाड़ी करीद लीजिए, सुनो, दुबारा काम के लिए गया, तो उसक कुछ खाएंगे के भाईया, कुछ नहीं चाहिए मुझे, यह क्या सारे जेवरात पर कपड़ा डाल कर रखा है, तुभारी बेहन मुझे एक गाड़ी का मालिक बनाना चाहती है, क्या इस सबसे हो जाएगा, उसके लिए अकात होनी चाहिए, सुनिए, रोई ये मत, क्यू र गाड़ी खरीदोगे, मेरे रिटार्मेंट का पैसा बैंक में ऐसे ही पड़ा है, अच्छे काम के लिए इस्तमाल होगा, वो मैं तुम्हे दे दूँगा, वैसे तुम्हारी नोकरी मेरी वज़े से ही तो गई है, अगर अभी मैंने मदद नहीं की, तो जिन्दगी भर ये ब स्पर पाप पाप कितना हुआ भाई? दोस्व सर्, ये लीजे थेंक यू सर् सर, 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 चलिए, सर्थ, ये ले जाओंगा, कोई बीज बात नहीं, कोई बात नहीं, किंता मत किले, कहां रेते हैं, ठीक'RE, आप मुझे दीजे, चलिए, आप क्यू तकलिफ कराएं है, अब ये लिफ्ट तक तक चोड़ देता हूं, लिफ्ट आउट ओफ सिरीज है लो, चले, चले, कहाँ लो आये भैई, आये समहल कराइए आज काम नहीं है क्या सर? नहीं भाई, दो तिन दिन काम नहीं तिम लोट बा को क्यों सर सा ठीक करना चाहिए ला मैकेनिक नहीं मिल रहा है अअरोपे लेकर आथा ह Tisch आप ओपर चले मेले कर आता हूँ हां आपने मेरी बहुत मदद की धीरे सर समल कर आपने आराम से एक सर आई ए सर आप मिल्टरी मैंन है क्या हां भाई एक्स मिल्टरी हूँ बहुत अच्छा समल कर सर यही क्या यही फ्लेट है भाई लाये में ले लेता हूं अरे नहीं सर रख देता हूं अरे नहीं सर पहलें में ले लूँगवए चलिये में देता हूं यहीं रख दीजे मैं उठा कर लेगा थेंक्स आपका फोन वाइब्रेट हो रहा है देखिए कश्ट्वन कॉल सर ठीक है सर चलता हूं सर ननिवाद थेंक्स ओके ओके अब ही आता हूं सर हां आता हूं सर ओके सर कुछी का दोे हूं सर चाहं सर प्र बड़ता कर द कर दाना है घड़ पर रिखरी हैं आप जो है। क्या हो बिटा पापा ने फोन नहीं उठा है यह भी ना कैसे हैं शादी के दिन है बाहर जाकर खाना खाते हैं कहा था अब तक इनका कोई अता पता ही नहीं है फोन भी नहीं लग रहा क्या है क्या है बाह क्या है क्या है बाहर जा क्या है क्या舆 रա झात FOR 750 a कैसे बाहर जा भी नहीं है रशाओ वाज़ी आपकश क्वाज़ी आए। अजयता है। अमेल समय वर और भूलाई। और भी तरे पिलिलन को बीए। पढ़ाएं कर सकता क्या चुपढ़ाय कर क्या हुआ पापा ने फोन उठाया क्या अई मम्मे कैसे उनसान है ये शादी क कर दिन है बाहर चोपन कर खाना खाएंगे कहा था अब तक नहीं आये हैं नहीं फोन उठा रहे हैं समय भी हो गया अब तो कब मंदिर जाएंगे और कब डिनर पर जाएंगे इसलिए मैंने भी अब तक खाना नहीं बनाया अब बनाओ या ना बनाओ वो कन्फ्यूस हो गई हुमें बनाने की जरुरत नहीं आज हम होटल में जाकर खाना खाएंगे एक दिनी तो अच्छा खाना खाते हैं अच्छा खाना रोज रोज टीवी पर देखकर तुम्हें लिए टेस्टी खाना बनाती हूं उसका क्या तुम लोगों के अंदर नहीं बहुत जर्बी आ गई है देख पापा आ गया होंगे पापा लेट हो रहे थे तो फोन करके बता देते बच्चों को भूक लगी है इंतिजार कर रहे हैं क्या हुआ जी क्या हुआ अटेंशन में क्यों लग रहे हैं शर्ट भी इतनी गिली हुई है गाड़ी की आवाज भी नहीं आई गाड़ी कहा है क्या हुआ जी गाड़ी कहा है गाड़ी में कोई खराबी हो गई क्या नहीं पर ऐसा कैसे हो सकता है मैं पूछती जारी और आपको जवाब नह कैसे हुआ काड़ी को ऊपर छोड़ने गया और तभी बाहर आ आकर करदी क्या से देखा अब हरस्य गूम कर देखा हे भगवान क्या हाजी मैंने अपने सारे सेवर बेश दिये थे उसके लिए इनकी पढ़ाई के सारे पैसे भी दे दिये और आप अकर कह रहे हैं कि गाड़ी चोरी हो गई है और आप चुप-चुप कड़े देखते रहे मैं कितनी खुश थी कि अब नहीं गाड़ी हो गई सब कुछ ठीक हो जाएगा लेकिन भगवान को यह भी मन्सूर नहीं था क्यों हम लोग हरोस नहीं मुसीवत में पढ़ जाते हैं क्या भ्छी क्या हो गया गाड़ी चोरी हो गई चोरी हो गई कब चाम को लगबक पांच बजे के तरफ सोना रोड से उसके पास एक अप्पाट mbेंट है ना मैंने वहीं खडि की थी गाड़ी की चाबी लग मेरे पास यह चाहँ आप क्या करें कुछ समझ नहीं आ रहा है रोए मत रोए मत आप लोग रोएंगे तो बच्चे रोएंगे सोचते हैं पुलिस कंपलेंट की नहीं नहीं अभी रात भी बहुत हो गई है कल सुभे उस एरिया की पुलिस टेशन में जाकर कंपलेंट करेंगे इंशॉरं इंस्पेक्टर बाहर गया है ठीक है सार उनके आते ही काम हो जाएगा सार नौकरी डूढने के उम्रों मैंने स्टेरिंग पकड़ ली ड्राइविंग के लावा मुझे कुछ नहीं हाता सार सार गाड़ी मिल जाएगी ना मिल जाएगी विश्वास रखेए चिंता मत कीचे ड अपने साइट से आप लोग कोशिश कीचे ठीक है क्यों भाई काम्प्रेंट तो दे दी है गाड़ी मिल जाएगी ना ज़रूर मिल जाएगी हिम्मत मना सर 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 जैन सर वो आदमी क्यों आया था सर उसकी कार चोरी हो गई है इसलिए कंप्लेंट लिखवाने आया था क्याता है चोरी हो गई और कंप्लेंट देने चले आते हैं नहीं सर वो आदमी ऐसा नहीं है क्या उसे देखकर लग रहा है कि उसे शराब की आदत नहीं है सर मैं उसकी अफाइयर रेजिस्टर कर लो वो सब मत देख लूँगा तुम चाहे लेकर आओ पोस्टर को अच्छे से चिपका दिया रहा देख कर लगा चिपका एक सूद अब हैं वहां पर विदेख लो कि उस तरह उपर लगो ए उसे देखना ज़रा शकल देखी आपनी तुम्हें देखकर मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा हाजी मजाग करते हो तो ही अच्छे लगते हो तुमसे रिक्वेस्ट है प्लीज थोड़ा स्माइल करो तुम मुझ क्या देख रहे हो खाने को बोलो ना हे बिचारी कब से कह रही है तुमको खाना खाने को खाओ ना एक वो कहीं जा रहा है कार्थिप वो तुम्हारी कार नहीं है चलो आउं टाइम क्या हुआ साड़े ग्यारा बच रहा है इतने लेट क्यों हो गए इतनी जल्दी क्यों बलाया वो दीपा की दाधी एक्सपायर हो गई बचारी बहुत रो रही थी इस हालात में हम उसके साथ रहेंगे तो उसे हिम्मत मिलेगी चलो टाइम होगे निकलते हैं हां चलो ओरे हम सब को छोड़के जली गई दीपा तो रो मता ए मत रो ना तो अध्य हो गया धृ长 बहुत के रिश्टदार लगते हैं देखो न लोगों को बहुत कश्ट हो रहा है ना लगता है कधानी को बहुत प्यार करती थी प्यार करती होंगे यार बिचारी लगता है दादी उनको बहुत पसंद करती देखो इदर जाए उदर जाकर गले लगा कर रोईए तुम बहुत हिम्मत आ गई है उनको तोना सपोर्ट में गयाता है मेरा तुम दोनों ऐसे रोता रहोगे क्या श्रवें कार की कीमत इतनी बड़ी नहीं होती है मिल जाएगी किमत रखो मैं बोल रही हो न अच्छा हास कॉन रहा था मैं नहीं यहास रहा था कोई बात नहीं दे दी सारी यार अगलत मत समझना पागल कहीं के तुम्हारी वज़े सपस गई हेहे हेहे 싫 को हाथ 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 है हां हां सभी झार क्या तुन्ह भाइक कर दे नहीं वह अपो आप रहा है अपनी कारड को चाल रहा है अरे अकल नहीं है क्या अभी तेरी बाइक पे चड़ जाती ना मेरी गाड़ी भाई ये गाड़ी मेरी गाड़ी जैसे दिखती है और इस गाड़ी का नंबर भी सेम है इसलिए मैं थोड़ा सा कन्फ्यूज हो गया गाड़ी चोरी हो गई ना गाड़ी चोरी हो गई तो पुलीस में कंप्लेंट करो ना चोरी करने वाला यहां पर गाड़ी चलायगा गया अब तक तो गाड़ी का कबाला बन चुका होगा हाँ मैं गणेश बोलना हूँ हाँ नमस्ते मस्ते टाइटेनिक जाहज के मैंने ही पार्ट निकाल कर पेचे हैं कैसे हो तुम ये ख्ली बड़ी बात है क्या तुमने जंक्शन देखा वहां सिर्फ इंजन ही है दब्बा सब कहा है ये सब इन भाज साब का कमाल है जो कुछ भी लेकर आओ यहां सब बिख जाता है कोई प्रॉब्लम नहीं होती काम करके देता हूँ क्या मैटर है बताओ दस मिनिट में गणे साब की प्रॉब्लम सौल्ब कर देगा मेरी कार चोरी हो गई है नहीं है लेकिए हमारी कार चोरी हो गई है बच्चों की तरह दिख रहे हो लेकिन तुम लोग इधर क्यों कार ढूण रहे हो भाई ये सब कुछ अलगी जेगा है तुम लोग पढ़ने बाले बच्चों हो कार को इधर ढूणने के लिए बताओ या चाहिए तो थोड़ा पैसा ले लिजे थोड़ी पूश्टाश करके बताईए भाईया वो जब मुझे नहीं चाहिए मैंने कह दिया ना मुझे नहीं होगा प्लीज भाईया प्लीज तुम लोग कहीं और जाकर देखो भाई तो उसके बारे में किस से पूछू जिस से पता चलेगा कि दो जाओ बारे में इधर पूश्टाश क्यों कर रहे हो तुम लोग छोटे बच्चे हो निकल जाओ बना यहीं काटा लेगे निकलो यहां से सब्सक्राइब करके बहुत खतरनाक है तुम्हारे हड़ी पसलिक है तुकुड़े-टुकुड़े कर देंगे चुप चाप निकल जाओ यहां से चलो चलते हैं कि ए श्रमण हां यह देख यह पतनी गारी का है यह कि ए यह क्या कर रहा है तुछ नहीं बसकती यह देखो क्या लिख रहा है कुछ नहीं पापा खुदी देखी ना कुछ ना कुछ करता ही रहता है पापा कोई बार यह जिस पर मैंने एलेव यू लिखा था है करें लोगों की कार चोरी हो गई है बोल्बर हमने उठाई है यह लिखा था कार लापता है तो पलिस में कंप्लें लिखा इधर आके लफला क्यों कर रहा है तो है पलिस आपे लोगों करें ने रिखा रहे है जोड़े पिसलेह अब है यह जोड़े आप इनलोगों को चोर लाम आप अधर है पुट आप गली पुड पुप हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ है एप अग य हुआ है यह उड़ ऐस प्याइड है हुआ है यह टुटी है ए्ट चर वा अब तुटी अशोग है अगर दुबारा तुम लोग यहां पर दिखाए भी दिये तो चमणी उधर्ण कर दूँगा चलो यहां से अय। किसी और ट्रयवल में ट्राइ करना चाहिए एना है कि फ्सक्राइब बेहन जी पहले जाकर दवाहि लेकर आई है पापा खुण आ रहा है कार्तिक यह सब क्या है इसे बैक से कर गया बह्त जी पहले जाकर दवाई लेकर आई है इतर चोड कैसे लगी पापा डढ़ हो रहा है पापा क्या हुआ सरवन चोड देखकर लग रहा है बाइक से नहीं किरे यह क्या हुआ च्छात्रम बस स्टेंट के पीछे एक भंगार की दुकान है नवहाँ पर हाँ थो च्षत्रम में जो भंगार की दुकान है वही है न उन लोगों ने ही अपनी गारी चुराई है पापा जब लोगों ने ही इसकता अन्य हमें बहुत नारा मुदूर द्रून, बता कैसे मारा है देखा एक तो घलती की और बच्चों को मारा भी प्रभू गाड़ी निकल कौन है वो आदमी चल दिखा तुरुपती जल्बाजी मत करो जरा शांत रो उनके साथ हम नहीं लड़ सकते वो लोग धंदे वाले हैं हमारे लिए खतरनाक हो सकते हैं और आसपास वाले अभी उनहीं का साथ देंगे हम लोग पुलिस में जाते हैं सुनिए भाया बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप ऐसे अकेले मत जाईए वहां हाँ बहुत ही बेकार जगा है सुनो कार किसने चुराई वो पता चल गया ना तो पुलिस में जाते हैं ना क्या हुआ सर क्या बात है हम हमने कार की कंप्लेंट दिकाई थी सर चत्रम बस स्टैंड के पीछे भंगार बेशने वालों ने चोरी किये मेरे बच्चे जब पूछने गये तो उन लोगों ने इने मारा हम पूछेंगे तो लफड़ा हो जागा सर पुलिस को बेचके पकड़िये उन्हें इंस्पेक्टर अब बहुत जाए जाए मेरा हिस्सा कहा है यार कहीं नहीं जा रहा हूं सर मैं तुमारा कहा हूं आप अभी यहां मत रुकिये कल आए इंस्पेक्टर साब अंदर बैठे हुए हैं हमने कंप्रेंट क्यों ने मताया नहीं क्या जब धंदे में बड़ी डील हो तो मुझे मत भ गुस्सा मत हो शांत हो जाओ शांत हूं मैं कार की कंप्रेंट किये वे कितने दिन हो गए अभी तक खुछ मता नहीं चला देखो कार चोरी करने वाला चोर इंस्पेक्टर के सामने कैसे अराम से बैठा है अंदर डालने के बजा है बैठ कर बाते कर रहे हैं हमारे बच्चों को शांती नहीं है और शांती से रहना पड़ेगा है आवाज नीची कर अपनी हां सर हम तो सिर्फ बात ही कर सकते लड़त हो सकते नहीं आप जैसी पावर तो नहीं है हमारे पास और इसके जैसी कार दूंगा इसका क्यों सर दमकी दे रहे हो सर वैसे ये गुससेल इंसान नहीं है लेकिन बच्चों की आहलत देकर गुससा हो गया हमारी गाड़ी का साइड मिरर इनकी दुकान से मिला है उसकी पूछताच करने पर इनके लड़कों ने बच्चों को मारा ठीक है मुझे क्या करना है वो भी तुम ही बता दो आप इनक्वाइरी करलो सर सारी सच्चा ही सामने आएगी इंक्वाइरी करनी है, तो पहले तुम ही जाके कर लो, हम जाके करें, और क्या, तुमसे पहले इन्होंने कंप्लेंट दी है, इन्होंने किसकी कंप्लेंट की है, तुम लोगों के उपर, तुम्हारे बच्चों ने शराब के नशे में इनके आद्गियों को मारा, वो हॉस्पि तेरे जैसे इंसान ही क्या करता है हमने अपने बच्चों का ऐसे नहीं पाला समझे तिरूबती अगर तुम ऐसे बात करोगे तो हमें न्याई नहीं मिलेगा जहां जाना चाहिए वहां चलते हैं चलो चलते हैं चलो सर इन लोगों की स्पे से थोड़ी पहचान है न इसलिए इन लोग इतना सदा उड़ रहे हैं पर अब उनका ट्रांसफर हो चुका है सर सर मैं जो कह रहा हूँ आप उसे खलत मत समझे जब तक ये इंस्पेक्टर यहाँ पर है आपको एफ़ायर मिलेगी नहीं सर जब दूसरा इस्पेक्टर आएगा तभी काम हो पाएगा तब तक आप अपने बच्चों को इसके नजर से दूर ही रखिये वो जूटा केज डाल कर आपके बच्चों को अंदर कर रहा सकता है इनकी जिंदगी बरबाद हो जाएगी आप हिमत मतारिये बहुआ सब देख र सहाब आ गए नमस्ते बैठिए बैठिए और बताइए कैसे आना हुआ आप अपने बोर्ड में ही है ना आरे रे आप लोग अपने हैं बैठिए ना क्या पिएंगे धन्यवाद सर कुछ नहीं चाहिए इन लोगों की जाने के बाद उनको बुलाना मुझे क्या करना है वो ब नमस्ते सर दस साल की मेरी एक बेटी भी है परिवार अच्छे तरह से चला रहा था मुझे ड्रैवर की नौकरी से भी निकाल दिया गया सर पता नहीं क्यों सर मैंने बीवी के सारे जेवर मेरे बच्चों की पढ़ाई का पैसा सब कुछ मिला कर एक कार खरी दी थी सर मैंने जिन्दगी के नहीं शुरुवात की और फिर वो कार चोरी हो गई जब उसका पता लगा तो उसने मेरे बच्चों को बहुत बारा पुलिस टेशन गया तो उन्होंने अफायार दर्ज नहीं किया कोई एक्शन नहीं ले रहा सर जितने लड़ सकता था लड़ा सर अब कोई र जाने में है उसका परिवार सबके इंक्वाइरी करो और वो भंगार वाला है ना उसके भी डीटेल निकालो ठीक है बाप का पुलिस टेशन है क्या जो मर्जी है वो करेगा मासूम जन्ता को सताएगा क्या आप लोगों ने जो बताय हो लिखकर मुझे दीजिए उसके साथ क बहुत प्यास लग रिए है पापा बहुत प्यास लग रिए मुझे भाई पीने का पानी का है यह इधर से जाईए जो पानी हो रिक है चलिए अंकल हा ठीक है पानी पीकर आईए मैं बाहर उपता हूं मालिक आपने भुलाए तुझ में बाहर बात चीद करके अंदर भेजना चाहिए ना सिधा अंदर भेज देगा तुझ उन्होंने कहा कि वह आपको जानते हैं इस वार्ड में रहने वाले 54,650 लोग जानते हैं मुझे सबको अंदर भेज देगा तुझ सब लोग मुझे पैश साल तक रहना है मुझे ये बात समझ में नहीं आती क्या नेतागिरी करने चला है या क्या हुआ बेटा पापा क्या हो बताओ न पापा हम लोग जैसा सोच रहे वो मिनिस्टर वैसा नहीं है पापा सच में दरसल है हमारी आखरी उमीद थी उससे भी कुछ नहीं हुआ दो ब तो 묶े साल जी से सब्झेव कर रहा हूं 25 साल से हासे 25 साल से स्वरी सर्वी अ ये यूनग ड्राइवर चाहिए था..सर सर द्छ ब्ल्ल में कोई प्राबलम नहीं होगी मैं टाइम पर आूंगा टाइमिंग की कौई प्राब्लम नहीं आप तो चला लोगे ऑप्र आपकी ये इस सब देखा नहीं जा रहा है बिटा मम्मी मैं तो बड़ा रड़का हो गया ना मैं एक अच्छी सी नौक्री देख लेता hätte ना ने परिवार को बाद में समालना परिवार को समालने की जिम्मेदारी मेरी है अब ही ताकत है मुझ में जाकर अपनी पढ़ाई करो समझे ना नौकरी माद ढूंडो गरम पानी रख दो बच्चों को भणकार ही दी क्या पापा ने मैंने कुछ नहीं कहा यह खोडी पहरा था जाओ शिल्पी तुम्हारी मोबाईल की दुकान पे बहुत बड़े बड़े लोग आते हैं ना हां उनसे पूछना था कि इसके लिए कोई पार्टाइम जोब मिलेगी क्या ए कॉलेज की पढ़ाई खत्म होने में अभी छे महीने है इतनी जल्दी क्यों नहीं यार मेरे पापा के क्षकार नहीं है तो इसलिए नौकरी ढूनने में बहुत मुश्किल हो है रूख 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 ग्लत बड़े पढ़ने के लिए समझी क्योंकि इसने मेरे दोस्त पर हाथ उठाया है इसलिए इसको माफी मागनी पड़ेगी तु यह लफड़ा करने आया है क्या इसने गलत ब्येव किया था इसलिए उसने मारा तू इस लड़की के सामने हीरो बनने की कोशिच कर रहा है क्या तू ज्याद क्या लफड़ा चल रहा है सैर इसने मेरे फ्रेंड को मारा है और मैंने पुछा तो मुझे भी मारने लगे ये लोग कौन है वो वो देखिए वो लोग है सर ये लोग है मेरे हाथ लग गया आज पेपर लिख रहा हो इनके खिलाफ कंप्लेट लिखो तू लोगों को ना है य सिर्फ एक ही नहीं तीनों नाम लिखना समझे तभी स्ट्रॉंग केस डाल सकते हैं इनके उपर इतने दिनों मेरे हाथ से बचते रहे एक मजबूत केस मिला है अब बताओंगा कि मैं कौन हूं ऐसे ही नॉर्मल कुछ मत लिखना अथियार वथियार भी लिख देना इसमें त अरे पढ़ना साहब हम लोगों के रिस्पेक्टेड ऑफिसर आम लोगों की गली में लाइट जलने की वज़े से कुछ सामुई घटनाए घटी रहती है किसके घर में कौन जाता है कुछ समझ भी नहीं आता जो लिखा है वो पढ़ फाल्तू बाते करता है यही सब लिखा है इन्होंने क्या कर रहतू हाँ साहब ऐसे ही लिखकर इन्होंने साइन किया है देख लीजिए यह स्टुडेंट्स की लडाई है हमारी आज लडाई हुए कल दोस्ती भी हो जाएगी आपको बेवज़ा टांग अलानी की कोई जरुवत नहीं है आपका जुका में बस वो तुम लोग मजाग कर रहे हो हमारी इतनी इमत हम आपसे मजाग करेंगे पहले इसे उठा के अंदर डाल अगर हमें पकड़ा तो हम आपका वीडियो बनाएंगे और वो वीडियो पूरी शोशल मीडिया में फैला देंगे आप शुकर दिखाओ ए इतना सा तो है तु जबान बहुत लंबी है पुलिस स्टेशन में दिखाता हूँ तुझे गाड़ी मिठाई से अरे दोस्तों फोन निकालके वीडियो बनाओ और फेजूप में डालो जल्दी करो और वाट्सप में डाला करने वाले हो तुम लोग यह कॉलेट के बचे छोड़ी बातों पर सोशल मीडिया पर वीडियो बनागर डाल देते हैं और ऐसी वीडियो पहलने से ब्रॉब्लम हो जाती है हमारी इज़त मिठी में मिल जाएगी सर पहले टीवी पर आएंगे और फिर हम निकाल दिये जाएंगे सर नहीं चाहिए सर च अब दोस्कों के बीच कोई समझा नहीं हुआ है तूने मेरे दोस्त को मारा तुझे माफी मांगनी पड़ेगी चल चल चोड़ना तुझे तो माफी मांगनी पड़ेगी चलो चलो हमने तो कुछ और ही सोजा था कल स्कूल में चुट्टी है हाँ यार कुछ फंक्शन है हाँ ठीक ठीक है तेरे स्कूल में हमेशे चुट्टी रहती है तुझे जलन हो रही है क्या हुआ रूप क्यों गया यह तो पापा है अधिक है पहुंच जाओंगा कहां रखना है सेकंड फ्लो अच्छ आ भूलना अरे पहुंच आओंगा ना थीक है देख लेंगे अरे उस्ते भी बात कर लेंगे हम लोग यहां पर है अगर उन्होंने देख लिया तो बहुत गुस्ता होंगे कितने अच्छे है गुद गुद ही हो रही है अइसा होता है पापा अरे खून जम गया है और लगा लेना चाहिए था ना यह बिना तेल के थोड़ी ठीक होने वाला है इतना फाल तुखर्चा कितना बड़ा घाव है मुझे तो लगाता थोड़ा सा लगा होगा आपने मुझे पहले के नहीं बताया जी चोटी मूटी चोट है दिरे दिरे ठीक हो जाई लगा दो किया हुआ पापा फ्रेंड की बेहन के शादी है आज रात को रिसेप्शन है आतो नहीं पापा क्लोस फ जा रहा है आपने पड़ो से प्रभु यह यह अफ्रेंड है इसलिए वह भी जा रहा है तो असे जाने दो उसके एंध्वाशानात के वैसे हैं जा सकता है हम मैनेज नहीं कर सकते अपनी प्रब्लम हमेश ही रहेघी बच्चों को दोस्तों के साथ हस्ते खेलने दो क्या जे आप रोज कमा कमा कर लाई और आपके बेटे बस खर्च करते रहेंगे आप को नमसकार बैठे बैठे बदाई ओ आईए सर एक सेलफी चाहिए सर अजवागे बहुत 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 धन्यवाद हाँ ठीक है, हाँ ठीक है सर, बला मज़ा आया, भाही सामवल उतपा देना, बस बस, सर आपको सर, नहीं बेटा, अच्छा तुम तिरुपती के बेटे हो ना, हाँ सर, मैंने तो सुना था कि तुम कॉलिज के फाइनल इयर में थे, तो फिर ये काम क्यों कर रहे हो, नहीं वो ऐ अच्छा, ये कार्तिक का बेटा है ना, हाँ, हाँ सर, ये भी तो प्लस टू में था ना, अच्छा फोन करता हूं मैं जरा, हो क्या रहा है, सर, सर, उनको पता नहीं है, सर, प्लीज सर, लेकिन तुम लोग इस तरह से छुपा क्यों रहे हो, डर क्यों रहे हो, पढ़ने अच्छा, हम लोगों के परिवार जिस हालात में हैं, हम लोगों की पढ़ाई का खर्चा कुछ जादा ही लग रहा था, इसलिए मैंने सोचा कि अपने पापा का बोश्च काम कर दो, इसलिए हम लोग ये काम कर रहे हैं, हम यहां पर हैं पापा को नहीं पता हैंकल, मिस्टर की कार है, देखके नहीं चला सकता, मिस्टर की गाड़ी है, समझ में नहीं आता, जाओ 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 बहुत मार लिए उसको छुड़ा दो, अपने कार के पार्ट्स को लग लग करके बिष्ट्यों ला कौन है, वो जो अंदर बैठा है, लेकिन उसकी गाली पे थोड़ा सा स्क्वैच आए, तो उस आदमी को कितना मार रहें लोगों ने, वो मिनिस्टर है, इसलिए अपना पावर दिखा रहा है, अपनी कार को इन लोगों ने, कितने तुकड़ों में बेचा है, उसी तरह हम इनकी गाली बेच देंगे, क्या बो पार के चाबे उठाकर आजाना, हम तिनों के पास पांच मिन का टाइम है, है है, हेलो, औरे बोल मेरे रहार, ने अंतारा, कहां पर अपने मंडल पे है, क्या गे रहा है, सच में, मैं अभी आतो दरवाजा पे, अभे ने अंतारा रही है, चल, मैं देखता हूं, सर, एह, क्यों चुराई ओस आदमी के गाड़ी यह सब बात में बताता हूं हम लोगों ने जो बोला वो रेडी है वो सब मैंने कर दिया है यह अरे कार के कलर के साथ साथ नंबर प्लेट भी चेंज करना होगा ठीक है गारी एकन दूसरी दिखने चाहिए क्यों बेटी इतने रात को क्यों बुलाया तुमने मुझे यह देखिये यह लोग क्या करे है क्या क्या इन लोगों ने कुछ समझ में नहीं आ रहा है आईए भाई तुमने मुझे अभी यहां पर क्यों बुलाया क्या हुआ कुछ बताते क्यों नहीं बाई यह कार है हाँ यह कार है तो क्या हुआ किसके कार है यह बड़े आदमी की कार लगती है तुम लोगों ने कार क्यों चुराई अपने परिवार का कर्ष्ट मुझसे देखा नहीं जा रहा है जहां काम पर गये थे वहां मिनिस्टर भी आयोए थे तब एक आदमी ने उनके गाड़ी पर स्क्रैच कर दिया था तब यह मिनिस्टर ने उसे बहुत मारा लेकिन हम लेकिन हमने पुरी तरह बदल दिया कार को करेक्ट सही है कलती करने वाले को उपर वाला देखता है लोग कहते हैं लेकिन उपर वाला कब देखेगा मैं ही उसको सजा क्योंने देदू ठीक है हम लोग क्या करें अब भाई आप इस गटप में जाओगे फास जाओगे अब मै मटन वाला भाई बनकर नहीं जाओँगा अच्छा मुझ पर भरुसा करके कौन खरीदेगा वो कुछ नहीं है भाई वहाँ पर एक कटिंग गणिशा करके घूमता रहता है उससे पकड़ ले तो अपना काम पूरा हो जाएगा कटिंग जागे कटर का पानी भी ओके गेरियो नमस्ते बॉस है यहां पर कटिंग किसका नाम है यह मिश्टर कटिंग जी मुझे आप से पांच मिनट बात करनी है सुरी मेरे पास टाइम नहीं है मैं बहुत बीजी हूं मैं आपके लिए कुछ लेकर आया हूं वास कमिंग बहुत आइं अब कमिंग फ्रों मलेशिया आइं कटिंग गणिश फ्रों भीहार आई यह गारी में बैठ कर बात करते हैं कि उन्होंने दुकान लोग करने के लिए बोलाता न अभी तो खोले वे तुमा चलो सारी गड़ियों को अंदर कर दिया है यह गणिशा किसके साथ है क्या बात है क्या है गड़ियों बात करेंगे मलेशिया पार्टी को कार के साथ डील करने के लिए लाया हूं दोस्त अंदर आओ अर्जेंटली पैसे चाहिए गाड़ी को लेकर डील खतम करो गड़ेश यह सब अभी ठीक नहीं लग रहा है अभी आसे जाओ बड़ी पार्टी है मलेशिया से आई है जब भी मलेशिया से आते हैं तो सीधा मुझसे मिलते हैं तेरे बारे में इतना बताया और तुम मेरे इंसर्ट कर रहा है गाड़ी के पेपर इंशोरेंस सब है न देखिए यह सब होता तुम्हें कंपनी में नहीं बेज देता आपक ले लिजे क्या ले लिजे वह अपना रेट पताएंगे तभी तुम्हें ले लूंगा ना यह जो भी गाड़ी यहां पर बेशता है उसमें तीन हिस्सेदार होते हैं अरे बोलो ना गरेश हां फ्रेंड टोकन ले लिजे अचा ठीक है लाइए दीजिए यह लो ओके गाड़ यह लिजिए और बात कराने के लिए अच्छा है चलिए चलिए फोन आ रहे पुछना पुछता हूं श्रवन मैं भाई बोल रहा हूं बोलिए भाई बंगार वाले ने मुझे कार का सिर्फ 20,000 रुपी एडवांस दिया है बाकी के पैसे सुबे देने के लिए बोला है भाई हम लोगों को पैसो की जरूरत नहीं है वो कार को काट कर बेच देना भाई मैंने जो प्लान बनाया ना वो बहुत अच्छी तरह से चल रहा है बाकी बाद हम बात में बताते हैं ठीक है ठीक है वेट करता हूं आओ वो कार बेचने वाला अभी तक आया नहीं है मुझे तो गड़बर लग रही है अजा सुन गाड़ी को काट कर अलग कर देना ठीक है भाई कर दूँगा ये जल्दी जल्दी कर ठीक से काट जल्दी कर हाँ चला क्या आले सेट जी नमस्ते पीसे सकोर आप से यी बात करनी है हां नई कार है फ्रेश पीस है इसे के बारे में बात बात कर लेंगे पहले समान तो ले लीजे एए वो तुम्हें कहीं मिला नहीं क्या इदर अदर हर जगह देखा बाई वो कहीं पर नहीं मिला हुँ चिंता मत कीजिए उसे यूड़ों लेंगे हम अरे कहां डोड़नेगा तो उसे? अरे आप भरोसा रखी हम पे ए लोबो सर नमस्ते नमस्ते वेकर छोड़ो एक हफ्ते तक कोई भी गाड़ी मत खरीदना क्यों सर? पता नहीं, लेकिन मिनिस्टर की गाड़ी चोरी हो गई है मिनिस्टर की गाड़ी? राजी का पूरा पुलिस डिपार्टमेंट उस गाड़ी को खोज रहा है अभी अभी वाइलेस में मेसेज आया है कौन सी कार है सर? वाइट कलर, फॉर्चूनर कार है ऐसे क्या देख रहा है? तू नहीं गाड़ी चोरी की है क्या? सर, कल रात मेरे पास मलेशा की पार्टी आया थी एक वाइट कार को ब्लैक करके मेरे पास ही बेश कर गया है मेरे आद्मियों ने तो उसे काट भी टाला सर क्यारे, थोड़ी भी अकल नहीं है क्या? उसने अभी तक पैसे नहीं लिए है सर से ने हमें फंसाने का प्लाइन मनाया है सर मलेशिया पार्टी कौन है सर मलेश्या के पार्टी को सिर्फ कटिंग अने इसी डूट कर ला सकता है वही उसे मेरे पास लेकर आया था कटिंग है वो कहां मिलेगा सर कटिंग है रुको रुको पीछ लो पीछ लो देखो क्या कर रहा है ठीक है यह क्रमेंस पिलती करना है चार यह बोल रहा है कि मलेश्या के पार्टी है मलेश्या पार्टी है इसे काड़ी में पठता चल अंदर चल्टो आपके कल शादी है और आज बोल रहे हो ठीक है किया बेजवा दूंगा सार बाद में बात करता हूं हलो यह इस तरह क्यों भाग क्या आ रहा है पता नहीं यार अरे भाई का फोन आ है भाई पूछना पूर्ट टेंशन में लग रहे वह पूलिए भाई कटिंग गणेश को अभी अभी पुलिस पकड़ कर ले गई है पूलिस ने पकड़ लिया अभी बताता हूं ठीक है भाई हम लोग आते हैं भंगार वालों को तुने बेची थिकार सर नशे में है अब गुस्टे में पूछ रहे इसलिए डर रहा होगा बच्चों की तरह प्यार से पूछू प्यार से नहीं थोड़ा शांती से पूछिए सर शांती से साप बुला रहे है ग्रृष्प आ ऩैण किती चर्भी है फिसके अंधर मारू कैंट आया तंसर फूछ पूछ रहे है आए SMITH सुना मेरी बात ध्यान से सुन वो कार पार्टी वाला कौन है सर जो पूछ रहे उसका जवाब दो चल कार पार्टी वाला कौन है पूछ रहे पूछ रहे जवाब देना मेलेशियन पार्टी सर फीक है सर माय फ्रेंड सर फूल सर बाहर जा तुम बाहर जाओ मेरी तो किस्मती फूटी है अब तक यही बोलता रहेगा तुम पिछले दो दिन से घर पे यही बकवास किये जा रहा है यह सर मैं यहाँ पर आई हूँ तो इसे छोड़ने के लिए कहने नहीं आई हूँ सर इससे पकड़के जेल में डाल दीजी यह कहने पर देखिए आपको बहुत पुन्य मिलेगा सर इसे घर की तरफ आने ही मत दीजेगा कुछ भी कीजिए इसका अगर यह गलती से भी घर की तरफ आ गया ना सर तो मैं ही इसे माल डालूँगी जब देखो यही बोलता रहता है देखना भी मत घर की तरफ देखा क्या बोला उसने सर अरे यार इसक कि इसको नहला हैंडपंप पर ले जा इसको फूरा नशा उतार कर लिया ना इसको क्या क्या करना पड़ता है रे बाबा आज तक मैंने ऐसे किसी को नहलाया नहीं था अगर ऐसा करता तो इस पोस्ट पर भी नहीं होता है न इतना पानी डाल रहा हो पर ये होश में ही नहीं आ रहा है क्या करू इसका अरे बापरे अब तो हैंट पम का पानी भी खत्म हो रहा है अब पानी कहां से आएगा मेरे हाथों में तो दर्द होने लगा है अरे तेरे तो हाथ ही दर्द हो रहे हैं पर मेरे तो हाथ पैर पूरा बदन दर्द हो रहा है रे बाबा आज तक अपने घर पर एक बाल्टी पानी नहीं भरा पर इतना पानी डाला इस पर पर इसका नशा उतरा ही नहीं है अब तक सर इसके उपर पानी डालने से कुछ नहीं होगा इसे तो पानी में ही डुबाना चाहिए अरे डुबाने की बात ही मत कर, इसे कहां लेकर जाए और डुबाए, अरे कुछ तो बोले शराबी, नहीं तो मर जा, अरे मुझे गाली दे रहा है, पुरा नहला दिया मुझे, ए बाबा, इसका नशा उतर गया अरे, जाकर सर को बुलाओ, जाओ, बुलाता हूँ, अरे बाब अब ये लोग यहां क्यों आ गए, समझ में नहीं आ रहा, ए सुनो, वो कार पार्टी वाला कौन है, कुछ बताया इसने, नहीं बताया, अभी तक कुछ भी नहीं बताया इसने, एक ही बात बार-बार पूछ कर, मैं भी बहुत ठक गया हूँ, क्या कह, एक ही बात बार-बार या इन लोगों ने शराब का अभिशकार किया नशा उतारने की विधा दर गत ग्राड जाब कितनी मैनत की थी मैंने बर्बात कर दी रे इतनी शराब क्यों Awas नशाक है। पी पी मज़े से उत्रा क्या अरे फिर जदारू पिला दी इसको अब तो मुझे में विच्चे को ढूंटे हुए बाप आ रहा है वैसे आ रहा ही है उसको उठाकर गाड़ी में डाल दो पख़़द पकाड़ केदा हो एग घर इनको माफ कर देख कर ली और इन लोगों को भाटा Wak Report अठयां गाड़ कर ली और इन लोगों को फसार न werde पत कर दिया और बंळार शोता नहीं था कि ये मिनिस्टर की कार है उसने काट डाला और कार की इंक्वारी करते हुए पुलिस वाले ने तुझे पकड़ लिया इन लोगों को फसाना मत मेरे भाई मेरा फ्रेंड सेर सूपर सेर मैं मलेशिया पार्टी बनकर तेरे पास गया था किसी को बताना मत मैं मेरा फ्रेंड सेर फुल ले सूपर खुल मैं कौन हुई यह नहीं जानता है यार भाई अभी हम क्या करेंगे इसे इधर ही छोड़ देते भाई नहीं अगर इसे हमने छोड़ दिया तो दुबारा इसे पुलिस पकड़ लेगी और अगर उन्होंने इसका नशा उतार दिया तो यह सचाई बता देगा हम सब फंस कि मैं city ये जी सेर मेरे फेंड है सिर चावाई शोपर रैल सावं गाडी आ रही है उसको नौटी है चाली और भाई क्या हूए ट्रैवर भाई इसके मां की तब्यात शेल्वाप ट्राब है है इस्ने बहुत यह शाराप भी रखी है पीसे आगे छोड़ देना प्रीज पीज करें रॉन्सें राटी चरो इसको दिली वाड़ा इसको गारी में भेज़ करें भाई पॉंडी छिर आने वाली गारी करेक्टर उससे वापस प्याँ पाएगा चलाओ चलाओ उसको इसको आदो जो अब बंद उतरना वहीं उतरना पाप रहे किसी तरह उससे पीछा चुटा है तू बात कर उसको दे मुझे तो बात कर ला है है अलो कंट्रोल रूम हाँ बुलिए है क्या हुआ रुखना हलो हलो आप मिनिस्टर की कार को ढूंड रहे हैं वह पालम खेर की भंगार की दुकान पर है और उस से ज़रुरी बात इसमें लोकल इंस्पेक्टर भी इन्वाल्व है हलो अब कर दो सर नवस्ते सर कंट्रोल रूम से आपके लिए फोन आया है सर हलो हम कौन से अरिया है ओके तैंक्यू से कितने मैंनों से इस बारे में बात कर रहा हूं मैं कमिशनर बोल रहा हूं सर से एक मिन सोट करनी है आपकी कार कहां पर है इसका पता चल गया है उक्सने मेरी मेरी कार चोरी के थी वह पुराने बंगार वाले पुराने बंगार वाले वहीं पर है सर जोरी करने वाले का नाम लोब है मेरी गाड़ी भी ने काट कर बेज देवो आपके फॉर्चुनर गाड़ी है ना सर तो उसके पार्ट यहां नहीं खरीदेगा वह महंगे आते हैं ना सर वहां के एरिया इंस्पेक्टर को बोलो उसको त क्या बाद है सर यहां का माली कौन है कौन है यहां का माली सर यह रहें सर क्या हुआ सर क्या बाद है क्या हुआ आपके उपर एक इंक्वारी हुए मिनिस्टर के कार के मामले में सर अंदर बैट करें डिरेक्ली मिनिस्टर साब इंक्वारी करना जाते हैं साथ चलो कमिशनर को से कंश्टिबल इसे काली कर दो कि इसका कश्ट रहा हुँ उसे ले जाकर इंशॉरंस क्लेम कर दो ठीक है ठीक है सर यह एक ऐलीजिए तक यह जो का है दोनों अंदर है इस एक यह फोन ही नहीं उठा रहा है यार बेटा अन्ना को आने के लिए बोलो बच्चे लोग क्या चल रहा है यहां पर बंगार वाले और इंस्पेक्टर को अरेश्ट कर लिए अच्छा उसके बाद उन लोगा क्या हुआ पता नहीं चला भ अधन्दा चलू करेगा और वो इंस्पेक्टर दो-चार महिने सस्पेंड रहेगा फिर से आकर अपने ड्यूटी ज्वाइन कर लेगा यह सब इनके लिए आम बात है यार भाई आम लोगों का क्या होता है उनको अरेस्ट करके जेल में भेजा जाता है और उनको टॉर्चर क है ना जली कटू को क्या हुआ स्टेट गौवर्मेंट और सेंट्रल गौवर्मेंट को इलाक रख दिया था ना कभी हार नहीं माननी चाहिए कुछ भी असंभव नहीं है सोचोगे तो कुछ भी कर सकते हो चली सर इनकी रसी खोल दो तुम लोग बाहर वेट करो ठीक है सर जल्दी जल्दी खोलो आपने कितने मासूमों को टॉर्चर किया है अब खुद को देखिए जा रहे आपक अभी सुधरने वाले नहीं है खुल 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 ज़ar लेकिन कटिंग गनेश उस पाठी को लेकर आया था कटिंग गड़ेश कहां पर है वो बताओ कटिंग गड़ेश को भगाने में इन्हों नहीं मदद की थी अच्छा तुमने भी उसके साथ कटिंग ली थी क्या सर इन लोगों से मेरा कोई सम्मन नहीं है सर इसने कार बेच दिये सर और मुझे उसमें शामिल करना चाता है इए इंस्पेक्टर हफटा लेते वक्त तो बलहा दे बलहादья बोला करता था अभी साब का मामला है तुम मुझे फसाना चाता है इदर उदर हाथ लगाने के बजाए तुने सर पर हाथ लगा दिया है समझा अपना मुझ बंद रखो तुम दोनों मिलकर चोरी की है और मेरे सामने दोनों नाटक कर रहे हो मुझे पता नहीं था कि वह आपकी गाड़ी है अपनी बीवी की कसम खा रहा यह पूछे पहले कितनी बीविया हैं मेरी सिर्टीन बीविया हैं सर कभी कभी धंदे के सलसले में अलग अलग गाओं और शहरों में जाना पड़ता है बाहर के होटल का खाना मुझे पसंद नहीं इसलिए इसलिए हर गाओं में एक बीवी रखता है तो इसको चपल से हर गाओं में एक बीवी रखने का शौक है तुझे अगर ऐसा इरा आना तो मिनिस्टर की कार नहीं बिल गेट्स और अंबानी की गाड़ियां चोरी करने पड़ेगी सर आपकी गाड़ी का पैसा मैं वा इसलिए गाड़ी खोली गई है लेकिन सेलफोन के बारे में मुझे कुछ नहीं पता यह तो कह रहा है सेलफोन गाड़ी में आप से इसलफोन इसी ने लिया होगा यह जूट नहीं बोलता है इज़त से मेरा सेलफोन दे दे वरना तुम दोनों की क्या हालत करूंगा मुझे खुद पता नहीं है तुम दोनों को जिन्दा जमीन में गाड़ दूँगा तुने गाड़ी खरीद ली और सेलफोन भी ले लिया बताये नहीं क्या कह रहे हो साहब कसम से गाड़ी के अंदर सेलफोन नहीं था तुने जो गाड़ी खरीदी उसका पैसा मुझे मत दे अगर चाहिए तो मैं तुझे और फैसे देंगा लेकिन मेरा सेल फोन तो देदे साहब का फोन कौन से मॉडल का है मैं आपको लाकर दे दूँगा अब तु उन्हें लेकर देगा खरीद कर नहीं दिएगा क्या सर वही तो बोल रहा है नया मॉड़ल देगा आप इसे लेटिस मंगिए मैं सेलफोन नहीं खरीच सकता क्या कि इससे मंगूँ है फोन आफ कर दो सेर घर से फोन आ रहा है अरे उधर जाकर बात करो मुझे इंसान से जानवर मत बनाओ थोड़ी देर के अंदर मेरा सेलफोन या मुझे चाहिए कार्थी का वो सेल किदर है यह लो मुझे क्या किसका फोन है भाई यह मिनिस्टर का फोन है उनके कार से उठा लिया था ज़रे वीडियो देखो कैसा वीडियो देखो वह रुपो वह रुपो यह दूसे अरे रुपजा एक देख नहीं पाता दूसरा निकालता है यह इतना गिरा हुआ इंसान है यह सब सेंपेली है भाई तुम भी टाइम देखकर फोन किया करो काटो फोन मुझ चड़को फोन लगाओ यह लिजे भाई हलो मैं कॉंस्टेबर सुंदर राजन बात कर रहा हूं आप कौन है जनाल मेरा नंबर सेव नहीं है क्या कि मुझे प मैं कोई और समझ कर आप से उंची आवाज में बात करने लगा प्लीज आप मुझे माफ कर दीजे कोई बात नहीं कोई बात नहीं कमिशनर आ रहा है न वो मिनिस्टर के साथ खुद के कॉलिज की कैंटीन में एक छोटी सी इंक्वारी कर रहे हैं तुम कहां पर हो मैं उनके स कोन किया था इसलिए मैं बात करने के लिए बाहर आ गया था ठीक है ठीक है अच्छा उनको मार कर रहे हैं या पूछ कर रहे हैं बहुत अजीब से लग रहा है है मेरी खामोशी को तो मजाग समझ रहे हो इज़त से मेरा सेल फोन मुझे दे दो तुम्हें जितने पैसे चाहि दूँगा लेकिन उस सेल फोन में मेरी इज़त शोरत मान मर्यादा सब कुछ है अगर उसमें से एक भी क्लिपिंग बाहर निकल गई ना तो सिर्फ मेरी राजनीती ही नहीं मेरी पूरी लाइफ खराब हो जाएगी मुझे पार्टी से निकाल दिया जाएगा मालिक मुझे से मुझ से बात करने पर यह नहीं बताएंगे इंके मुझे पर चब्पल की बरसात करो तब यह बताएंगे अरे मारने के लिए कहा तो तुम इनके मसाज कर रहा हो सुनो यह इंकी खातिरदरी नहीं कर पा रहा हैं अपने फिमेल पार्टी को बुलाओ ठीक है सब एए फीमेल पार्टी का मतलब पार्टी ऑफिस में रंगोली बनाने वाली और वोट मांगने वाली नहीं है यह अलग तरह की फीमेल से हैं अभी आएंगी देखना ठीक है आप लोग अंदर आजाईए यह लोग अपना मूह नहीं खोल रहा है इनको अपना जादू दिखाओ जी सर है यारे मूह नहीं खोल रहा है तो तुछे तो भी बता नहीं है और मारी से चल बता बता बोलो ना रुख जाओ फिर बुलाता हूं जाओ आराम करो ठीक है सर आज तक मैंने अपनी बीवी से भी मार नहीं खाई यह लोग इतना धोकर चले गए मुझे आपके सेल फोन के बार में सच में मुझे कुछ नहीं पता बाई इस समय वो दोनों होई पर होंगे है ना उनके हाथ में मोबाइल भी होगा अगर इस वीडियो को फारवर्ट कर दे तो कैसा रहेगा अच्छा एडिया है सर इस फोन पर तो वीडियो आ रहा है यह देखिये न जरा देखिये न अब यह जरूरी नहीं है रख दो उदर यह तो आप ही का वीडियो है यह तो वही वीडियो है जिसमें आप में मोना के साथ डांस किया था इसमें तो सब कुछ है सर यह तो डांस ऐसे कर रहेगी जैसे मुझे नचा करी रहेगी यह तेरा फोन है तेरे फोन में यह वीडियो कहां से आया उपर से बोल रहा है कि पता नहीं है, मैडम, इनके धुलाई करो नहीं नहीं मालिक, नहीं आपने जैसा बोला था, भंगार वाले की तो मार मार के हालत ही खराब करती है अचा, मार रहा है मोलोग, मिजुक चन्द करो अब इंस्पेक्टर को वीडियो भेजो यह किसका फोन है, इंस्पेक्टर का फोन है, सर यह तो रेलबे स्टेशन की भिखारन जैसी लग रही है इसके फोन में यह वीडियो कहां से आया, मेरे किसी दुश्मन ने भेजा होगा सर तेरा दुश्मन है तो तेरी कर्तूत का वीडियो भेजना चाहिए ना, मेरा मेटेप कैसे आ गया, मैडम, जलो इसकी धुलाई करो क्या रे मुह ने खोल रहा है तु तुछे तो अभी बताती है अब इसकी पिटाई हो रहा है तुछे तु अबीता कांस्टेबल है बहुत जल्दी तेरा प्रोमोशन करवा दूगा अगर तुम दोनों को जिन्दा रहना है ना तो फोन मुझे लाकर दे दो नहीं तो तुम दोनों के चमड़ी उधेड कर उसमें भूसा भरवा दूंगा दोनों को पीटो चलो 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 इसा हो पूल नहीं चोड़ो करूना करूना है चलो नीचे उत्रो ओके सर बालाजी भगवान से आशिरवाद लेलो अरे जल्दी से बहार आओ चलो सब गाड़ी में बठो एक राउंड मार करते हैं ठीक है सर बेटा हम गाड़ी को राउंड मार कर राते हैं अगर इन्हें आना है तो प्रभु को भी साथ मे चलो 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 इंस्पेक्टर साब इंस्पेक्टर साब क्या भाई अभी तक इंक्वाईरी चली रही है अब मिनिस्टर भी इस जंग के मैदान में उतरकर इंक्वाईरी कर रहे हैं उनके फोन पर एक मेसेज आता है फिर मिनिस्टर देखकर घबराते हैं और इन लोगों को म आरते हैं कहा कहा से मेंस्छ आ रहा है कौन भेजरा है कुछ पता नहीं अभी चार्ज रूतर गया है हॉस्पिटल में जाकर ग्लुकोज चड़ा कर रीचार्ज करेंगे और दो बारा कर जाएँगे मारने के लिए हर फूस्पिटल में घ्लुकोज चड़ा है इसे difer mniej चासरी ध दिखते हैं जरा हुना यहां तक तो आने दो हम जैसे मिडल क्लास वाले लोग पैसे की ताकत और राजनीती की ताकत से हम लोग डर कर जीत नहीं पाते ऐसे लोग हम लोगों के परिवार को चैन से जीने नहीं देते हम लोगों को सबक सिखाने के लिए भगवान ने हम लोगों को एक चांस दिया था उसे हम लोगों ने सही तरीके से इस्तिमाल किया